Organ system, different organs जब मिलते हैं तो वो organ system को जनरेट करते हैं। हम organ system को सेपरेटली पढ़ेंगे। अभी तक हम जो सारी चीज़ें पढ़ रहे थे वो सेम थी एनिमल्स के लिए भी और प्लांट्स के लिए भी, लेकिन यहाँ पे आके थोड़ी सी जो डिफ्रेंसिएशन है वो पाई जाती है एनिमल्स और प्लांट्स के लिहाज से। वो क्या है कि organ system जो होता है प्लांट्स के अंदर वो अच्छे तरीके से डेवलप नहीं हो पाया, उसकी अच्छे तरीके से एवोल्यूशन नहीं हो सकी। ऑर्गन लेवल ऑफ ऑर्गेनाइजेशन जो है is much lesser definite in plants than it is in animals. Animals की अगर बात की जाए तो एनिमल्स के पास बहुत सारे ऑर्गन्स हैं, आइज़ हैं, लिवर, लंग्स, किडनीज, बहुत सारे ऑर्गन्स जो हैं वो एनिमल्स के पास पाए जाते हैं। जबकि अगर हम बात करें कि प्लांट्स के पास कौन-कौन से ऑर्गन्स पाए जाते हैं, तो प्लांट्स के पास ऑर्गन्स को अगर हम डिवाइड करना चाहें तो हमारे पास रूट्स हैं, स्टेम्स हैं, लीव्स हैं और फ्लावर के अंदर रिप्रोडक्टिव स्ट्रक्चर्स हैं। तो हम इससे ज़्यादा कोई ऑर्गन जो है वो नहीं बता सकते हैं। इनके अंदर ऑर्गन लेवल तक इतनी अच्छी डिवीजन नहीं हो सकी। इसके बाद क्योंकि इनके पास कोई बहुत ज़्यादा ऑर्गन्स मौजूद नहीं हैं, इसलिए organ system इनके अंदर डेवलप नहीं हो सका। सो प्लांट्स के अंदर ऑर्गन्स की कमी होने की वजह से क्या होता है कि organ system नहीं पाया जाता। Organ system in animals, animals के अंदर organ system बहुत अच्छे तरीके से डेवलप किया गया है। ऑर्गन्स जो होते हैं, ग्रुप ऑफ ऑर्गन्स आपस में मिलते हैं और एक जैसा फंक्शन परफॉर्म कर रहे होते हैं, इसको एक बायोलॉजिकल सिस्टम बना लेते हैं और उससे डिफरेंट फंक्शंस को परफॉर्म करवा रहे होते हैं। बाज़ औक़ात एक फंक्शन परफॉर्म करवा रहे होते हैं, बाज़ औक़ात एक से ज़्यादा फंक्शन भी परफॉर्म करवा रहे होते हैं। सो, जब भी ऑर्गन्स आपस में मिलते हैं और मिलके कोई स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करवा रहे होते हैं तो इसको हम organ system का नाम देते हैं। हमारे पास organ system की बहुत सारी टाइप्स पाई जाती हैं। इनमें से अगर हम बेसिक ऑर्गन सिस्टम्स देखें तो हमारे पास रेस्पिरेटरी सिस्टम पाया जाता है, डाइजेस्टिव सिस्टम पाया जाता है, यूरिनरी सिस्टम पाया जाता है और रिप्रोडक्टिव सिस्टम जो है ये पाया जाता है। यहाँ पे जो डायग्राम है इसमें हम क्लियरली डाइजेस्टिव सिस्टम को देख सकते हैं। अब अगर हम ये देखना चाहें कि इनके अंदर कौन-कौन से ऑर्गन्स जो हैं वो पाए जाते हैं, तो सबसे पहले माउथ है जिसको हम बक्कल कैविटी कहते हैं। उसके पास, उसके बाद लिवर, स्टोमक, पैंक्रियाज, इंटेस्टाइन। यहाँ भी ग्रीन कलर में हमें गॉल ब्लैडर भी नज़र आ रहा है, आगे रेक्टम है, ये एसोफेगस है। तो हमारे पास अगर हम यहाँ पे देखें तो डाइजेस्टिव सिस्टम के अंदर बहुत सारे ऑर्गन्स जो हैं वो पाए जाते हैं। ये सारे ऑर्गन्स आपस में मिले, इन्होंने फूड की डाइजेशन को स्टार्ट किया, तो हमारे पास ऑर्गन से मिलके जब स्पेसिफिक फंक्शन परफॉर्म करना शुरू किया तो हमने इसको organ system का नाम दे दिया। एक और चीज़ यहाँ पे आपको पता होना चाहिए कि एक ही ऑर्गन ज़रूरी नहीं है कि सिर्फ एक ही सिस्टम का हिस्सा हो, एक ही ऑर्गन एक से ज़्यादा सिस्टम का हिस्सा भी हो सकता है। वो कैसे? वो इस तरीके से कि फॉर एग्ज़ाम्पल अगर हम देखें तो हमारे पास जो पैंक्रियाज है, पैंक्रियाज और साथ में अगर हम लीवर की भी बात करें, इन दोनों की बात अगर हम कर लें, एक हम पैंक्रियाज की बात कर लें और दूसरा हम लीवर की बात करें, तो ये दोनों ना सिर्फ हमारे पास इसका डाइजेस्टिव सिस्टम का हिस्सा है, बल्कि ये इसके साथ साथ एंडोक्राइन सिस्टम का भी हिस्सा है। तो एक ऑर्गन जो होता है वो ज़रूरी नहीं होता कि वो एक ही सिस्टम में काम कर रहा होगा, वो एक से ज़्यादा सिस्टम में भी हिस्सा ले सकता है। नेक्स्ट लेवल हमारे पास जो आ जाता है वो individual है। जब सिस्टम ऑर्गन सिस्टम्स को प्लांट्स के अंदर ऑर्गन्स को और एनिमल्स के अंदर organ system को मिलाया जाता है तो एक individual बन जाता है। Various organs in plants and various organ system in animals, उनको असेंबल किया जाता है। असेंबल कहते हैं किसी चीज़ को तरतीब से इकट्ठा कर देने को। तो उनको जब असेंबल किया जाता है तो एक individual बन जाता है। individual का क्या मतलब है कि कोई एक ज़िंदा चीज़, उसको हम individual कहेंगे। जैसे एक हाथी, एक मक्खी, एक इंसान, एक पौधा, ये सब क्या हैं? ये सब एक एक इंडिविजुअल्स हैं। ये अलग से individual है, ये अलग से individual है, ये अलग से individual है। किसी प्लांट की बात करें, कोई अगर हमारे पास एप्पल ट्री है तो वो एक individual है, अगर हमारे पास लीची का ट्री है वो एक अलग से individual है। तो इस तरह से हमारे पास जब प्लांट्स के अंदर ऑर्गन और एनिमल्स के अंदर organ system मिलते हैं तो वो एक individual को एराइज करते हैं।
इंडिविजुअल्स जो होते हैं वो डिफरेंट होते हैं from other members of the same species in certain respects. जैसा कि अगर हम बात करें कि हाथी जो है ये बिल्कुल मुख्तलिफ है, ये स्पीशी जो है एक स्पीशी के जो मेंबर्स होते हैं, इंडिविजुअल्स होते हैं, वो देखने में एक जैसे होते हैं, लेकिन इसके एक जैसे होने के बावजूद, जैसा कि तमाम इंसान देखने में एक जैसे हैं, लेकिन एक जैसा होने के बावजूद एक ही स्पीशी में रहते हुए उनकी जो, अ, उनके अंदर बहुत सारे डिफरेंसेस पाए जा सकते हैं, मौजूद हो सकते हैं। जैसा कि हर इंसान दूसरे इंसान से शक्ल के लिहाज से मुख्तलिफ है, हर इंसान दूसरे इंसान को देखते हुए साइकोलॉजिकली मुख्तलिफ है, आदतों के लिहाज से मुख्तलिफ है। जैसा कि हम एक ही घर में सारे बहन भाई जो हैं, हमारी आदतें एक जैसी नहीं होती हैं, हमारी शक्लें एक जैसी नहीं होती हैं। तो डिफरेंट मैनर्स में एक ही स्पीशी के जो डिफरेंट मेंबर्स होते हैं वो एक दूसरे से मुख्तलिफ हो सकते हैं। एनिमल्स के अंदर all the systems work in coordination with each other. तमाम जो सिस्टम्स होते हैं वो एक दूसरे के साथ कोऑर्डिनेशन में काम करते हैं। इसका क्या मतलब है? फॉर एग्जांपल हम एक एग्जांपल ले लेते हैं कि आप कोई टेस्ट सॉल्व कर रहे हैं या एग्ज़ाम में बैठे हुए अपना एग्ज़ाम कर रहे हैं। तो अगर आप अपना पेपर सॉल्व कर रहे हैं तो अभी हम इस पेपर सोल्यूशन को देखते हैं कि यहाँ पे आपके कौन-कौन से सिस्टम्स इन्वॉल्व हैं। देखने में ये एक सिंपल सी चीज़ है कि हम सिर्फ एक पेपर पे लिख तो रहे हैं, लेकिन वो लिखना इतना सिंपल नहीं है। उसमें काफ़ी सारी चीज़ें इन्वॉल्व हैं, जैसा कि आप अपने हाथों को इस्तेमाल करते हुए लिख रहे हैं, आप जो लिख रहे हैं वो आपके जहन में स्टोर है और फिर आंखें उसको चेक कर रही हैं कि जो आप लिख रहे हैं क्या वो ठीक है या उसमें कोई एरर है। तो इस तरीके से डिफरेंट सिस्टम्स जो होते हैं वो कोऑर्डिनेशन में एक दूसरे के साथ मिलके काम करते हैं और काम करके एक individual जो है उसकी लाइफ को चला रहे होते हैं। population, जब, अ, डिफरेंट इंडिविजुअल्स आपस में मिलते हैं तो वो population बना लेते हैं, लेकिन इसके कुछ क्राइटेरियाज हैं। वो क्राइटेरियाज क्या हैं कि हमारे पास डिफरेंट मेंबर्स क्या होना चाहिए, वो एक स्पीशीज से ताल्लुक़ रखने चाहिए, सेम लोकेशन में होने चाहिए और सेम प्लेस में होने चाहिए और सेम टाइम में होने चाहिए। तो इनको हम क्या कहेंगे? इनको हम population कहेंगे कि कोई भी population क्या होती है, ये स्पीशीज़ की एक ही स्पीशी के मेंबर्स की ऐसी कलेक्शन होती है जो एक ही वक्त में एक ही जगह पे मौजूद होते हैं। एग्जाम्पल के तौर पे किसी भी, अ, राइस के फील्ड के अंदर, चावलों के खेत के अंदर जो चूहे हैं उनका नंबर कितना है, तो ये रैट की population होगी उस फील्ड के अंदर। Number of students in your biology class, कि आपकी बायोलॉजी क्लास के अंदर करंटली कितने स्टूडेंट्स मौजूद हैं।
Human population in a city, कि किसी भी सिटी के अंदर ह्यूमंस की population कितनी है। इसमें ये चीज़ों को देखना ज़रूरी है कि सेम प्लेस होना चाहिए। जैसा कि आप देखें कि हमने हर एग्जाम्पल में प्लेस का जिक्र किया। हमने रैट्स को कहाँ पे देखा? फील्ड ऑफ राइस में। हमने नंबर ऑफ स्टूडेंट्स को कहाँ पे देखा? बायोलॉजी की क्लास में। हमने ह्यूमन की population को कहाँ देखा? सिटी में। तो हमने वहाँ पे जगह को स्पेसिफाई किया है। इसके साथ ही हमें सेम टाइम में देखना होता है। फॉर एग्जांपल अगर हम ये बात करें कि हम देख रहे हैं कि किसी भी सिटी के अंदर 2020 में कितनी population मौजूद है, तो हम सिर्फ उस वक्त में मौजूद population को देखेंगे। मर चुके हैं उनको काउंट नहीं करेंगे, जितने लोग पैदा होने वाले हैं उनको हम काउंट नहीं करेंगे। हमारा मकसद सिर्फ ये होता है कि हम उन चीज़ों को काउंट करें जो उस वक्त में यहाँ पे मौजूद हैं। जैसा कि आपकी बायोलॉजी की क्लास, जब आप बायोलॉजी की क्लास में मौजूद होंगे तो उस वक्त तो आप लोग वहाँ पे पढ़ रहे हैं, लेकिन छुट्टी होने के बाद आप वहाँ से चले जाएंगे, उस टाइम तो वहाँ की population ज़ीरो हो जाएगी। लेकिन हम population किस टाइम पे काउंट कर रहे हैं? हम उस टाइम पे काउंट कर रहे हैं जिस टाइम पे आप वहाँ पे सिर्फ मौजूद हैं। उसके बाद से हमें कोई मतलब नहीं, और उससे पहले वहाँ पे कितने लोग मौजूद थे हमें उससे भी कोई गर्ज नहीं होती है। तो population क्या होती है? ये किसी एक स्पीशी की कलेक्शन होती है एक ही वक्त में और एक ही जगह में, इसको हम population कहते हैं। Population जो होती है इसके अपने एट्रीब्यूट्स होते हैं, अपनी इकदार होती हैं जिनको हम स्टडी करते हैं, जैसा कि जीन फ्रीक्वेंसी। जीन फ्रीक्वेंसी क्या होती है कि किसी भी फ्रीक्वेंसी कहते हैं किसी भी चीज़ के होने के चांसेस कितने ज़्यादा हैं। तो जीन फ्रीक्वेंसी के लिहाज से अगर हम कोई एग्जांपल देखना चाहें तो हम एग्जांपल ले लेते हैं हेयर कलर्स की। हमारे यहाँ पाकिस्तान में, इंडिया में, बांग्लादेश में जो हेयर का कलर है वो क्या होता है? ब्लैक होता है। तो हमारे यहाँ जीन्स की जो फ्रीक्वेंसी है, कौन से जीन्स की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है? ब्लैक हेयर, ब्लैक हेयर्स जो हैं उनकी जीन्स की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है। इसी तरह से अगर हम यूरोपियन कंट्रीज़ को देखें तो वहाँ पे ब्राउन हेयर्स ज़्यादा पाए जाते हैं, इनको ब्लॉन्ड्स कहते हैं। तो वहाँ पे ब्लॉन्ड्स की फ्रीक्वेंसी ज़्यादा है, ब्लैक की फ्रीक्वेंसी कम है। जीन फ्लो को देखा जा सकता है। जीन फ्लो क्या होता है? जीन फ्लो होता है कि हम जब जीन्स जो होते हैं उनको मूव करवाते हैं एक population से दूसरी population में। फॉर एग्जांपल पाकिस्तान से या इंडिया से एक फैमिली शिफ्ट हुई और वो चली गई कनाडा में। जब वो कनाडा में चली गई तो वो अपने साथ क्या लेके गई? वो पूरी फैमिली अपने साथ जीन्स लेके उस population के अंदर चली गई और उसका हिस्सा बन गई। अब वहाँ पे जब उनकी जनरेशन चलेगी और वहाँ पे जो उनके बच्चे पैदा होंगे तो हम लोगों ने एक population से जीन का फ्लो करवाया है दूसरी population में।
एज डिस्ट्रीब्यूशन, एज डिस्ट्रीब्यूशन जो होती है ये हम population के अंदर स्टडी कर सकते हैं कि किसी भी population के अंदर कौन सी एज के लोग ज़्यादा पाए जाते हैं। जैसा कि हम देखते हैं कि हमारे पास यंग population की जो अमाउंट है वो काफ़ी ज़्यादा है। इसी तरह से अगर इटली की बात की जाए तो इटली में बूढ़े लोग ज़्यादा हैं। ये हमें कैसे पता? क्योंकि हमने दोनों जो एरियाज़ हैं उनकी population को प्रॉपरली स्टडी किया है। Population डेंसिटी, population डेंसिटी का क्या मतलब है कि हमारे पास एरिया के लिहाज से लोग कितने कम या कितने ज़्यादा पाए जाते हैं, हमारी population की डेंसिटी कितनी कम है या कितनी ज़्यादा है। फॉर एग्ज़ाम्पल हमारे पास पाकिस्तान, इंडिया, चाइना, यहाँ पे जो population डेंसिटी है वो बहुत ज़्यादा है, जबकि हम दूसरे ऐसे कंट्रीज़ की बात करें जहाँ पे population कम है, जैसा कि सऊदी अरेबिया, तो वहाँ पे population काफ़ी कम पाई जाती है, तो उनकी population डेंसिटी काफ़ी कम है। Population प्रेशर, population प्रेशर क्या होता है कि हमारे पास जितनी भी population पाई जाती है उसका प्रेशर अल्टीमेटली लैंड को बर्दाश्त करना पड़ता है। इसका ये मतलब नहीं है कि हम जितने भी लोग मौजूद हैं उनका वज़न ज़मीन को बर्दाश्त करना पड़ता है। इसका मतलब ये है कि अगर हमारी आबादी ज़्यादा होती है तो हमारे पास हमें अगर हमारी population ज़्यादा है तो हमें फूड ज़्यादा चाहिए। उस फूड को ग्रो करने के लिए हमें क्रॉप्स की ज़रूरत होगी, खेतों की ज़रूरत होगी, और वो भी अल्टीमेटली हमें उसी एरिया की ज़मीन पे उगाने पड़ेंगे। जितने लोग ज़्यादा होंगे उनकी education के लिए उतने ज़्यादा स्कूल्स और यूनिवर्सिटीज़ चाहिए होंगी। जितने लोग ज़्यादा होंगे उनको उनकी सेहत को जो है मद्देनज़र रखते हुए उतने हॉस्पिटल्स ज़्यादा बनाने होंगे, उतने दफ्तर ज़्यादा बनाने होंगे और उतने ज़्यादा नौकरी के मौक़े उनके लिए पैदा करने पड़ेंगे। इसी तरह से population जितनी ज़्यादा होगी उतनी ज़्यादा सड़कें बनानी होंगी। तो अल्टीमेटली ये जो सारा हमारा जो एनवायरनमेंट होगा इसके ऊपर ये सारा प्रेशर शिफ्ट हो जाता है। इसको हम population प्रेशर का नाम देते हैं कि हमारा जो एनवायरनमेंट है वो कितने लोगों को सपोर्ट करता है और कितने लोग वहाँ पे मौजूद हैं। जैसा कि जो ज़्यादा पॉपुलेटेड एरियाज़ होते हैं वहाँ पे चीज़ों को कम्पीट करने के लिए, मीट करने के लिए इंडस्ट्रीज़ भी ज़्यादा होती हैं, उसकी वजह से वहाँ पे पोल्यूशन भी ज़्यादा हो जाती है। इसी तरह से अगर लोगों की तादाद बहुत ज़्यादा होती है तो हमारा जो वाटर का लेवल होता है ज़मीन का वो भी आहिस्ता आहिस्ता थोड़ा सा डाउन होना शुरू हो जाता है, क्योंकि कंजम्पशन हमारी इंक्रीज़ हो जाती है। तो इन सारी चीज़ों को हम population प्रेशर के अंडर स्टडी करते हैं।